Hello and welcome all of you, I am doctor Varun Wasil और आज हम इस video में बात करेंगे Breathing Exercises के बारे में। Breathing exercise है बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इस टाइम पे, क्योंकि चाहे हमें Oxygen level को इम्प्रूव करना है, Lung Capacity इंप्रूव करनी है, रेस्पिरेशन इंप्रूव करनी है। अब चाहे किसी को कोविड हुआ है चाहे नहीं हुआ है, सबके लिए एक्सरसाइजेज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे रोज़ हमें करना है। अब जो कोविड से जिसको कोविड हो चुका है और जिसकी हालत बहुत ख़राब थी, अब वो इम्प्रूव हो चुका है, उसकी आगे इम्प्रूवमेंट, उसकी कंडीशनिंग में भी ये एक्सरसाइज बहुत हेल्प करेंगी उसके लंग्स की पावर जनरेट करने के लिए और लंग्स को इम्प्रूव करने के लिए। तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज से पहले हमें ये जानना है कि हमारे कौन-कौन से मसल्स हमारे काम करते हैं ब्रीदिंग में। तो दो तरह के मसल्स होते हैं, एक तो प्राइमरी, एक एक्सेसरी जिसको हम सेकेंडरी मसल्स बोलते हैं। तो प्राइमरी में आता है हमारा डायाफ्राम और इंटरकोस्टल मसल जो हमारे रिब्स के अराउंड होते हैं, और एक्सेसरी मसल्स होते हैं हमारे नेक के मसल्स, हमारे चेस्ट के, ये पेक्टोरल मसल, ये सब हमारा काम करते हैं। थोरेसिक स्पाइन के मसल्स पीछे से, ये हमारे काम करते हैं एक्सेसरी मसल्स के तौर पे। तो मेन हमने क्या करना है, हमने diaphragmatic breathing करनी होती है। और बहुत सारे लोगों का ब्रीदिंग पैटर्न ही बड़ा डिफरेंट है, बड़ा अलग तरीके, यानी कि वो चेस्ट ब्रीदर हैं, शैलो ब्रीदर हैं। और ये देखा गया है कि हमें जो एक मिनट में हम कितनी सांस लेते हैं, और वो जो चेस्ट ब्रीदर होते हैं वो बहुत छोटी-छोटी यानी कि शैलो ब्रीदिंग हो गई है उनकी, जिसकी वजह से पूरी जो लंग्स है वहाँ तक हमारी एयर नहीं पहुँच पाती, ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाती, बेस ऑफ लंग जो है वहाँ तक तो पहुँच नहीं पाती, यानी कि वो जगह खाली रह जाती है। इसीलिए उनका जो चेस्ट है ये इसीलिए देखने को मिल रहा है कि इतने लोगों को क्यों लंग्स की प्रॉब्लम आ रही है जब उनको कोविड हो रहा है, क्योंकि उनका जो ब्रीदिंग पैटर्न है वो अच्छा नहीं था, या उनको जो शैलो ब्रीदिंग है ये एंग्जाइटी में, डर में, फियर एंड फ्लाइट जो होती है उसमें ये चीज़ जो है शैलो ब्रीदिंग, उसमें ये काम आती है। यानी कि हम सिर्फ एक्सेसरी मसल्स को यूज़ कर रहे हैं, प्राइमरी को यूज़ ही नहीं कर रहे हैं। तो प्राइमरी को यूज़ कैसे करना है, जब हम diaphragmatic breathing करेंगे और नोज ब्रीदिंग करेंगे। तो देखिए हमने देखना है, आप खुद देखिए, एक हाथ अपना रखिए अपने एब्डोमेन पे यानी कि पेट पे, और दूसरा हाथ रखिए अपने चेस्ट पे, और देखिए आपका जब आप सांस लेते हैं तो कौन सा हाथ ऊपर आ रहा है। अब जब हम सांस ले रहे हैं, अब मैं जो सांस ले रहा हूँ, मेरा देखिए नीचे वाला हाथ जो है वो ब्रीद इन करने पे बाहर आ रहा है, यानी कि मैं डायाफ्राम से एब्डोमिनल ब्रीदिंग कर रहा हूँ, जो कि करेक्ट पैटर्न है। अब कई लोग, आप सब लोग देखना, आप जब सांस लेंगे तो आप क्या करेंगे इस तरह से, यानी कि आप चेस्ट को फुला रहे हैं अपना सांस लेने के लिए, जो कि ब्रीदिंग पैटर्न गलत है। ये एक्सेसरी मसल्स हैं, इनको हम यूज़ करेंगे, पर जब हमें बहुत ज़्यादा इमरजेंसी होती है तब आप, आप अपने जो प्राइमरी मसल्स हैं उनको ज़्यादा यूज़ करिए, डीप ब्रीदिंग करिए, जिससे हमारी ऑक्सीजन है वो पूरी की पूरी लंग्स तक पहुंचे और अच्छी तरह पहुंचे और हमारे ब्रीदिंग पैटर्न को फ़र्क पड़े। तो सबसे पहले हमने ब्रीदिंग एक्सरसाइज करनी है, diaphragmatic breathing. उसमें क्या करना है, आपने सीधा इस तरह से लेट जाना है। अब चाहे आप इंक्लाइंड पोजीशन, मैंने एक video बनाया था जिनसे सीधा नहीं लेटा जाता क्योंकि सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, उनको हमने वो इंक्लाइंड पिल्लो जो हमारा Wedge Pillow है उस पर लेटा के इस तरह से एक्सरसाइज करनी होती है। इसको ऑर्डर करने के लिए नीचे लिखे नंबर पर जाके आप ऑर्डर भी कर सकते हैं।
अब देखिए इस तरह से सीधा लेट जाना है, एक हाथ अपना रख लेना है हमने एब्डोमेन पे और दूसरा हाथ हमने रख लेना है चेस्ट पे। अब हमने क्या करना है, एब्डोमिनल ब्रीदिंग, ये पैटर्न हमने फॉलो करना है। ब्रीद इन करते हुए ये देखिए पेट बाहर आना चाहिए ब्रीद इन करते हुए, और हमने मुंह से सांस छोड़नी है। अभी मैं आपको कुछ नहीं कह रहा कि इसको होल्ड करिए, कुछ नहीं करिए, सिर्फ ब्रीदिंग पैटर्न ठीक करिए, क्योंकि ब्रीदिंग एक्सरसाइज बहुत लोगों ने बताई होंगी कोविड में, ये करिए वो करिए, पर पैटर्न जब तक ठीक नहीं होगा तब तक हम क्या एक्सरसाइज करेंगे मुझे नहीं पता। इस तरह से रख के ब्रीदिंग इन किया और पेट जो है हमारा बाहर आना चाहिए, और हमने लिप्स से अपने लिप्स को पर्स लिप करके, यानी कि मुंह से हमने सांस छोड़ना है। तो ये हमने ब्रीदिंग पैटर्न इन्वॉल्व करना है। इससे डेफिनेटली आपके लंग्स जो है वो इंप्रूव होंगे, ऑक्सीजन की कैपेसिटी भी इंप्रूव होगी। नेक्स्ट एक्सरसाइज करना है। अब जिनको आ, हमारे अब एसेसरी मसल्स पे आते हैं, जैसे ये वाले मसल हमारे मसल हैं, तो हमने क्या करना है, स्टर्नम पे हमने रख लेना है अपना हाथ और दूसरा हाथ भी स्टर्नम पे रख के इसको थोड़ा सा नीचे की ओर, नीचे और इन साइड को पुल करना है अंदर की तरफ इस तरह से। अब पुल करते हुए हमने नेक को ऊपर की ओर लेके जाना है ये। अब देखिए जब ऊपर लेके जा रहे हैं तो यहाँ पे एक स्ट्रेच आ रहा है, और ये जो स्ट्रेच है ये हमारे जो एस सी एम है आके यहाँ पे जुड़ता है, वो स्ट्रेच आना चाहिए और उसके साथ हमने ब्रीद इन करना है इस तरह से। ये स्टर्नम पे हाथ रखा, उसको डाउनवर्ड, डाउनवर्ड और इनवर्ड किया और साथ ही अपनी नेक को ऊपर करते हुए, यानी कि उसको हमने स्ट्रेच किया। हम बाकी एसेसरी मसल्स की भी इंप्रूवमेंट हम क्या कर सकते हैं, जब हमें ये वायरस अटैक करता है, हम अपने लंग्स को इतना इंप्रूव कर लें, इतने ऑक्सीजन जनरेट कर लें, तब जब हमारे लंग्स के पास जितने मसल्स हैं उनकी वर्किंग इतनी एफिशिएंट कर लें कि हमारे जो लंग्स हैं वो ईजिली काम करते रहें, चाहे हमें जितनी मर्जी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए। तो ये होगी हमारी सेकंड एक्सरसाइज जिसमें हमने स्ट्रेच करना है। थर्ड एक्सरसाइज में हमने करना होता है रोटेशन, क्योंकि हमने जो थोरेसिक मोबिलिटी है वो भी इंप्रूव होगी, हमारे इंटरकोस्टल्स इंप्रूव होंगे। तो वो कैसे करना है, इस तरह से हमने बैठ जाना है सिटिंग में, हाथ रखने ने सर के पीछे। इससे क्या होगा, पेक्टोरल जो है वो स्ट्रेच हो जाते हैं। इस तरह से हमने पेक्टोरल को यानी कि यहाँ से पकड़ के, अब कोई आपका जो भी है कोई भी हमें पीछे से इस तरह से अपने हमारे हाथों को स्ट्रेच भी कर सकता है, वो भी पेक्टोरल की स्ट्रेचिंग है। पर हमने ये सेल्फ स्ट्रेचिंग कैसे करना है, सेल्फ इस तरह से हमने पहले हल्का सा रोटेट होके उसके बाद हमने साइड बेंड कर देना इस तरह से। अब इस साइड बेंड कर रहे हैं रोटेट होके, तो हमारे इधर वाले इंटरकोस्टल मसल जो है वो स्ट्रेच हो रहे हैं। उसके बाद हमने ब्रीद इन करना है, फिर ब्रीद आउट करके पहले हमने जो साइड बेंड किया था वो ठीक किया, फिर रोटेशन ठीक किया। इस तरह से अब दूसरा करेंगे, रोटेशन किया थोड़ा 15 डिग्री पे, उसके बाद हम साइड बेंड जितना आप जा सकते हो स्ट्रेच करके, उसके बाद ब्रीद इन करके ब्रीद आउट करके उसके बाद हमने फिर से सीधे हो जाना। ये हो गई हमारी इस तरह से रोटेशन। तो अब सेकंड एक्सरसाइज के लिए, तो अब सेकंड एक्सरसाइज के लिए हमने इस तरह से साइड लाइन में लेट जाना है। हमारे जो नीज हैं और हिप है 90 90 डिग्री पे रहेंगे इस तरह से, और हाथ भी आउट ऑफ द काउच हम रखेंगे इस तरह से। ये हमने लेट जाना है। अब इसमें नीज हमारे जो है वो खुलने नहीं चाहिए, सिर्फ हाथ खुलेगा और वो भी ब्रीद इन करते हुए हम इस तरह से रोटेशन करेंगे जहां तक हम जा सकते हैं। तो इस तरह से हमने क्या करना है, ब्रीद इन करते हुए ब्रीद आउट करते हुए वापस। अब ये क्या करेगा, ये थोरेसिक मोबिलिटी में हमें हेल्प करेगा। इसी तरह से हम जब दूसरी साइड करेंगे तो अब देखिए, अब थोरेसिक मोबिलिटी के लिए हम कैसे करेंगे, इस तरह से हमने लेट जाना है, हाथ हमारे साइडवेज हैं, नीज 90 90 पे हैं। अब क्या करेंगे हम, तो ये हो गई हमारी थोरेसिक मोबिलिटी। ये सारी चीज़ें हम क्या कर रहे हैं, सारे मसल्स को इम्प्रूव कर रहे हैं, हमारे लंग्स को इम्प्रूव करने के लिए, ऑक्सीजन जनरेट करने के लिए, ताकि हम जब भी सांस लें तो प्रॉपरली वो हो सके। अब सेकंड हमने क्या करना है, जिनको मैंने कहा था एब्डोमिनल ब्रीदिंग सीखने में मुश्किल आती है, तो उन्होंने इस तरह से लॉइन पोजीशन में आ जाना है। दोनों अपने शोल्डर रिलैक्स, हमारे नी, हम नीज जो है वो साइड पार्ट बिल्कुल हाथों के बराबर और बिल्कुल रिलैक्स हो जाना है। अब जब आप ब्रीद इन करेंगे तो देखना आपका पेट जो है वो नीचे की ओर जाएगा, यानी कि आप बिल्कुल करेक्ट ब्रीदिंग कर रहे हैं। आप देखिए जब भी बच्चा सांस लेता है, जब हम न्यू बॉर्न बेबी को या बाकी हम बेबीज़ को देखते हैं तो वो सो रहे होते हैं तो उनका पेट ऊपर नीचे हो रहा है, तो वो करेक्ट ब्रीदर होते हैं। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं हमारा स्ट्रेस लेवल बढ़ता जाता है, एंग्जाइटी लेवल बढ़ता जाता है, तो हम शैलो ब्रीदिंग करते रहते हैं। इसीलिए हमें कहा जाता है कि जब भी कोई प्रॉब्लम आ रही है या हम टेंशन में हैं तो ब्रीद इन करिए, लंबी लंबी सांस लीजिए। वो लंबी लंबी सांस का मतलब ये है कि ऑक्सीजन जितना जनरेट करेंगे उतना स्ट्रेस लेवल कम होगा। तो इस तरह से हमने रखना है। ये हमारा हो गया बॉडी का पोस्चर। अब इसमें क्या करना है, ब्रीद इन करते हुए अब देखना मेरा पेट जो है, हमारा सबका पेट वो बाहर की ओर यानी कि नीचे की ओर आएगा, ये देखिए। और जब ब्रीद आउट करना है तो वो अंदर की ओर जाएगा। तो बेली बटन पे ध्यान दीजिए, जो हमारा बेली बटन है वो ऊपर नीचे होना चाहिए। जब हम सांस ले रहे हैं तो वो ऊपर जाएगा यानी कि इधर की ओर, और जब वो सांस छोड़ रहे हैं तो हम वो वापस की ओर आएगा। तो ये हमने करना है, क्योंकि कई लोगों को ये जो ब्रीदिंग पैटर्न है ये समझते समझते मुश्किल लगती है। तो ये इजी पोजीशन है जिसमें हम ये समझ सकते हैं और ये हम देख सकते हैं कि किस तरह से हमारा जो abdominal ब्रीदिंग है या diaphragmatic breathing है वो काम कर रहा है। तो ये थी कुछ Breathing Exercises जो हम सबको घर पे करनी है अपना Oxygen level इंप्रूव करने के लिए, लंग्स की एफिशिएंसी को बरकरार रखने के लिए। तो ये डेफिनेटली आपको इम्प्रूवमेंट देंगी। और अगर किसी को फीवर, फटीग या कोल्ड कफ के कोई भी सिम्टम आ रहे हैं तो अपने लोकल फिजिशियन से, डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। इसको हमें हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि ये वायरस बहुत ज़्यादा अपना प्रॉब्लम जनरेट कर रहा है। तो हम लोग इस तरह की एक्सरसाइज करके कुछ बच सकते हैं और कुछ अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। और अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिए अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है कि ये मैं एक्सरसाइज कर सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि कई बार किसी को प्रॉब्लम होती है तो वो एक्सरसाइज करनी है कि नहीं करनी वो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं जब आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो ये एक्सरसाइज को लाइक कर दीजिए, शेयर ज़रूर करिए ये वीडियो को, क्योंकि जितनों को आप शेयर करेंगे वो घर पे बैठ के एक्सरसाइज कर सकते हैं। और कोविड होने के बाद यानी कि कोरोना वायरस होने के बाद भी जब हमें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करते हैं तो भी हमें एक्सरसाइज थोड़ी देर बाद करनी शुरू करनी है, ताकि हम अपने लेवल को, अपने Oxygen level को, अपने अपने लंग्स को दोबारा से इम्प्रूवमेंट में ला सकें। और मास्क ज़रूर पहनिए, सोशल डिस्टेंसिंग ज़रूर रखिए, क्योंकि ये चीज़ें ही हमें बचा के रखेंगी। आप सबने मुझसे इस video को बनाने के लिए हमने बहुत सारा कमेंट भी किए थे और बहुत ज़्यादा मुझे ईमेल भी आए थे कि आप कुछ ऐसी ब्रीदिंग एक्सरसाइज बनाइए। तो स्पेशली मैंने एक ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपके लिए बनाई है, तो इसको ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। और घर पे रहिए और सेफ रहिए। Have a nice day, take care of yourself.